Welcome back दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग अभी ऑनलाइन gym equipments खरीदने का सोच रहे हैं, जैसे कि डंबल हो गया, रॉड हो गया जिसको बारबेल भी बोलते हैं, या फिर कुछ प्लेट्स खरीदने का सोच रहे हैं। क्योंकि आज के वीडियो में मैं Complete Review करने वाला हूं मेरे gym equipments का, जो कि मैंने ऑनलाइन खरीदे थे amazon से। डिटेल में बताने वाला हूँ कितने के हैं, कैसी क्वालिटी है, लेने चाहिए नहीं लेने चाहिए, सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। और ये जो gym equipments है मैंने एक से दो महीने पहले खरीदे थे और एक से दो महीने के बाद इसका रिव्यू वीडियो बना रहा हूँ। इसके पीछे का रीज़न बहुत ही ज़्यादा सिंपल है दोस्तों, क्योंकि जब तक आप कोई चीज़ यूज़ नहीं करते हो तब तक आपको पता नहीं चलता है कि ये प्रोडक्ट यूज़ करने लायक है या नहीं है। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन gym equipments लेने का सोच रहे हो, लेने से पहले ये वीडियो एक बार पूरी ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको पता चलेगा कि कौन से gym equipments लेने चाहिए और कौन से gym equipments नहीं लेने चाहिए। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों ये है वो gym equipments जो मैंने ऑनलाइन मंगाए थे amazon से, और ये मेरे को टोटल कॉस्ट 1400 में मिले थे। अभी आपको एक एक करके डिटेल में बताता हूँ यहाँ पे कौन सा कौन सा प्लेट है और कितने प्लेट्स मेरे को मिले टोटल, कितने बारबल मिले। बारबल तो आप लोग को दिखते रहेंगे, सारी चीज़ें आप लोग को डिटेल में बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे है टू के जी के प्लेट्स। टू के जी के मेरे को टोटल चार प्लेट्स मिले। और उसके बाद ये है थ्री के जी के प्लेट्स, मेरे को थ्री के जी के भी टोटल चार प्लेट्स मिले। तो दोस्तों अगर बारबल की बात करें तो मेरे को यहाँ पे दो बारबल मिले हैं, आप लोग देख सकते हो। एक है स्ट्रेट बारबल जो कि फाइव फीट लॉन्ग है और दूसरा है कर्ल बारबल, ये टू पॉइंट फाइव फीट लॉन्ग है। उसके बाद दोस्तों ये है दो छोटे रॉड्स जो कि डंबल बनाने के लिए काम आएंगे, जिससे आप लोग दो डंबल बना सकते हो। और उसके बाद ये है हैंड ग्लोव्स, आप लोग देख सकते हो एक पैर मेरे को हैंड ग्लोव्स का मिला है। और उसके बाद ये है स्किपिंग रोप, और उसके बाद है ये लॉक्स। ये लॉक्स ये रॉड के लिए यूज़ होंगे और ये जो लॉक्स है, ये क्लिप्स, ये दोनों रॉड के लिए यूज़ होंगे। I hope दोस्तों आप लोग ने सारे gym equipments अच्छे से देख लिए जो मैंने ऑनलाइन परचेस किए थे। अभी बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। इसके कंपनी यानी कि ब्रांड का नाम है स्पोर्टो फिटनेस। आप लोग की स्क्रीन पे एक फ़ोटो आता होगा जहां से मैंने ये परचेस किए, उसके ऊपर आप लोग देख सकते हो स्पोर्टो फिटनेस लिखा हुआ है। तो इसकी अभी कंपनी आप लोग को पता चल गई। अभी बात करते हैं इसके क्वालिटी के बारे में एकदम डिटेल में। सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे है थ्री के जी का प्लेट, आप लोग देख सकते हो सामने से। तो दोस्तों अगर इसके क्वालिटी के बारे में बात करें तो ये टोटल वेस्ट ऑफ मनी है। आप लोग की स्क्रीन पे जो फोटो आ रहा है वहाँ पे लिखा हुआ है लेदर, लेकिन इसमें लेदर कहीं पे भी नहीं है, कहीं पे भी ये लेदर नहीं है। ये टोटल पीवीसी है, इसके अंदर पूरा का पूरा सैंड भरा हुआ है। और टू के जी के बारे में बात करें तो टू के जी का प्लेट आप लोग देख सकते हो, ये भी सेम है। दो के जी के प्लेट और तीन के जी के प्लेट दोनों ही सेम है।
यानी कि सेम क्वालिटी के है, पीवीसी से बने हुए हैं, लेदर बिल्कुल भी नहीं है इसमें। मेरे पास थ्री के जी के टोटल फोर प्लेट्स है, लेकिन चारों का वज़न यानी कि वेट अलग अलग है। बहुत ही ज़्यादा फनी पार्ट है ये कि चारों का वज़न अलग अलग है। टू के जी के बारे में बात करें तो उनमें से दो सेम है और दो जो है वो थोड़ा ऊपर नीचे है। थ्री के जी में तो ज़्यादा ही ऊपर नीचे है, यानी कि किसी का वेट थ्री के जी है तो किसी का थोड़ा कम है। तो इसका ये बहुत ही फनी पार्ट है कि ये सारे के सारे अनइवन है, आप लोग इसके साथ वर्कआउट कर ही नहीं सकते हो। और आप लोग स्क्रीन पे एक वीडियो आता होगा, आप लोग देख सकते हो। मैंने इसको बस एक से दो महीना यूज़ किया है अपने होम वर्कआउट में, इसके बाद इसकी ये हालत हो गई, ये टोटली फट गए और इसके अंदर से पूरा सैंड जो है वो बाहर आ रहा है। और इसके अंदर आप लोग देख सकते हो पूरा का पूरा सैंड भरा हुआ है। तो दोस्तों आप लोग ने प्लेट्स तो देख लिए, अभी बात करते हैं बारबल के बारे में। यहाँ पे जो मेरे पास है ये है स्ट्रेट बारबल जो कि फाइव फीट का है, और ये है कर्ल बार जो कि शायद 2.5 या 2 फीट का होगा। ये देख सकते हो आप लोग। इन दोनों की भी क्वालिटी के बारे में बात करें तो ये थोड़े बहुत हेवी है, लेकिन इससे आप लोग वर्कआउट बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल होता है क्योंकि इसका डायमीटर बहुत ही ज़्यादा छोटा है। डायमीटर यानी कि आप लोग की स्क्रीन पे एक वीडियो आती रहेगी, आप लोग देख सकते हो कि मैं जब भी इसको पकड़ता हूँ, इससे मैं बाइसेप वर्कआउट कर रहा हूँ तो मेरे हाथ जो है, मेरे फिंगर्स जो है वो मेरे पाम को टच हो रहे हैं, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन होता है। आप लोग इससे वर्कआउट नहीं कर सकते हो। कपड़े सुखाने की जो लकड़ी होती है अपने घर पे, उसका भी डायमीटर इससे थोड़ा ज़्यादा बड़ा होगा। तो ये भी टोटल वेस्ट ऑफ मनी है। और अभी छोटे रॉड की बात करें, ये जो डंबल के लिए रॉड यूज़ होता है इसकी बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, बहुत ज़्यादा। इसकी ग्रिप भी प्रॉपर ग्रिप नहीं है। इसका डायमीटर अच्छा खासा बड़ा है, लेकिन इसका ग्रिप बहुत ही ज़्यादा वीक है, कभी भी स्लिप हो सकता है। अगर आपके हाथ गीले हैं, पसीना आता है नॉर्मली जिम में वर्कआउट करते तब, अगर पसीने वाले हाथ से आप इसको पकड़ते हो तो इसका ग्रिप बिल्कुल भी नहीं मिलता है। अभी बात करते हैं लॉक्स के बारे में। ये जो लॉक्स है आप लोग देख सकते हो, ये लॉक यूज़ होता है यहाँ पे, यानी कि आप जब प्लेट डालते हो उसके अंदर ये लॉक करने के लिए यूज़ होता है। तो इसके अंदर जो थ्रेडिंग होती है जिसकी वजह से ये लॉक होता है, यानी कि टाइट होता है, इसकी थ्रेडिंग एक महीना दो महीना यूज़ करने के बाद पूरी की पूरी निकल गई। ये अभी अच्छी तरीके से टाइट नहीं होता, यानी कि बहुत ज़्यादा रिस्क है इसमें। अगर आप प्लेट डालोगे और वर्कआउट करोगे, आप चेस्ट वर्कआउट कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा रिस्क है इसमें, कभी भी डंबल नीचे गिर सकता है।
तो इसकी थ्रेडिंग भी बहुत जल्दी निकल गई, यानी कि ये भी वेस्ट है। मैंने हार्डली एक महीना दो महीना यूज़ किया है, वो भी घर पे यूज़ किया है, बिल्कुल भी रफ यूज़ नहीं किया, एकदम अच्छे से यूज़ किया, क्योंकि मेरे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं था। और अभी अगर ये क्लिप्स के बारे में बात करें, ये जो लॉक है, ये आप लोग की स्क्रीन पे जो फोटो है वो फोटो में आप लोग देख सकते हो, ये क्लिप्स जो है आप लोग को फोटो में कहीं पे भी नहीं दिखेंगे। फोटो में क्लिप्स अलग है और मेरे को जो मिले हैं वो क्लिप्स अलग है। तो ये टोटल पागल बनाने का धंधा है। मैंने रिटर्न भी नहीं किए क्योंकि मैं सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बनाऊं ताकि आप लोग को भी पता चले कि ऑनलाइन क्या-क्या होता है। तो दोस्तों इसके बाद जो है वो है स्किपिंग रोप। थोड़ा बहुत कलर में डिफरेंस समझ सकता है आप लोग की स्क्रीन पे एक फ़ोटो आ रही है, आप लोग देख सकते हो, वो फोटो में ब्लैक कलर दिखाया है और ये मेरे को मिला येलो कलर का। ये मैंने इसलिए कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। सारी चीज़ों में इसकी और एक चीज़ मिसिंग है, वो जो फोर आर्म का जो होता है हैंडल जो होता है जिससे फोर आर्म बनाते हैं और उसको पता नहीं क्या बोलते हैं, वो एक चीज़ मिसिंग है। एक्चुअली वो मेरा दोस्त लेके चले गया है, तो उसके लिए I am sorry. ये सारी चीज़ों में सिर्फ इसकी और वो जो फोर आर्म का हैंडल है उसकी ही क्वालिटी अच्छी है, बाकी सारी चीज़ों की क्वालिटी बहुत ही बकवास है, वेस्ट ऑफ मनी है। तो अभी नेक्स्ट जो है वो है लेदर ग्लव्स। ओ सॉरी, लेदर इसमें बिल्कुल भी नहीं है, मजाक कर रहा था मैं, लेदर बिल्कुल भी नहीं है। ये दिखने के लिए एकदम लेदर के जैसे लगते हैं। जिम में जो अपन ग्लव्स यूज़ करते हैं उसमें ग्रिप होता है, इसमें ये जाली है, ये ट्रांसपेरेंट जाली है, आप लोग देख सकते हो शायद इसमें से मेरे को। इसके मटेरियल के बारे में बात करें, इसका मटेरियल बहुत ही ज़्यादा लाइट है, ये आप लोग देख सकते हो। ये एक दो बार आप लोग यूज़ करोगे फट जाएगा। मैंने इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, ये ऐसे के ऐसे ही पड़े हैं क्योंकि ये वेस्ट है, ये आप लोग वर्कआउट करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते बिल्कुल भी। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने के पीछे मेन पर्पस एक ही था कि जब भी बात आती है ऑनलाइन gym equipments ऑर्डर करने की या ख़रीदने की, तो मेजॉरिटी ऑफ लोग एक कॉमन गलती करते हैं कि कम प्राइस देख के ऑर्डर कर लेते हैं, लेकिन जब प्रोडक्ट घर पे आता है तब पता चलता है कि क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और उनमें से एक मैं भी हूँ, ये सेम गलती मैंने भी की और मैं नहीं चाहता कि ये गलती आप लोग करें, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो जब भी आप ऑनलाइन gym equipments खरीदने वाले हो, खरीदने का सोच रहे हो, तो जहाँ पे भी पीवीसी लिखा होगा तो प्लीज़ उससे दूर रहिए। पीवीसी वाले मत खरीदना, बहुत ही भंगार बकवास थर्ड क्लास क्वालिटी है। आप लोग इसे एक महीना, दो महीना, ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीना यूज़ कर सकते हो अगर आपने एकदम संभाल के यूज़ किया तो। मैंने बहुत ज़्यादा संभाल के यूज़ किया, उसके बाद भी ये कंडीशन है, आप लोग देख सकते हो कि पूरा सैंड बाहर आ रहा है प्लेट में से। तो अब बात आती है कि ऑनलाइन कौन से इक्विपमेंट्स खरीदने चाहिए। जहाँ पे भी रबर कोटेड लिखे हैं वही इक्विपमेंट्स खरीदना।
दो पैसे ज़्यादा जाएंगे लेकिन अच्छी चीज़ मिलेगी। पूरे के पूरे मेटल रहेंगे तो भी चलेंगे, लेकिन पीवीसी नहीं चाहिए। ये चीज़ मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने ये गलती की है और मेरे पैसे वेस्ट हो गए, तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग के पैसे वेस्ट हो। और दोस्तों अगर आपको high quality home gym equipments खरीदने हैं चीपेस्ट प्राइस में, तो इसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है। वीडियो की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर आई बटन चेक कर लीजिए, वहाँ पे आप लोग को वीडियो मिल जाएगी। एक बार जाके ज़रूर देख लेना, उसमें मैंने डिटेल में बताया। तो चलिए गाइस यहाँ पे वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और अगर आप लोग को लगता है कि जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आप लोग के साथ शेयर की है उसमें से थोड़ा सा भी कुछ यूज़फुल लगा हो तो अपने दोस्त के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि उसकी भी थोड़ी सी हेल्प हो जाए। और चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन है, सब्सक्राइब लिखा हुआ है, जाके सब्सक्राइब कर लेना ताकि अपन ऐसे ही कनेक्टेड रह सके और आप लोग को मैं ऐसी वीडियोस दे सकूं जो आप लोग के काम आए। और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि मैं नहीं चाहता कि आने वाले कोई भी मेरे वीडियोस आप लोग मिस करो। तो चलिए गाइज अपना ध्यान देना, आप लोग से मिलता हूं मैं अगली वीडियो में।